Pimple एक papule है। इसके सेंटर में पस भरा होता है और चारों तरफ इन्फ्लेम्ड और रेड skin होती है। आइए समझते हैं pimple कैसे बनते हैं। अगर हम अपनी skin की बात करें तो कुछ हिस्सों को छोड़कर हर जगह बाल होते हैं। इन बालों की जड़ों को हम hair follicles कहते हैं। वहाँ सेबेशियस ग्लैंड्स होती हैं। ये स्पेशलाइज्ड ग्लैंड होती हैं जो सीबम बनाती हैं। यह सीबम हमारी त्वचा को सूखने से बचाता है और नमी को बनाए रखता है। सीबम के साथ P.Acne नामक बैक्टीरिया होता है जो समय समय पर सीबम के साथ बाहर निकल जाता है। कुछ कंडीशंस में हार्मोनल चेंजेस ज़्यादा होती हैं, जैसे प्यूबर्टी और मेंस्ट्रुएशन साइकिल के दौरान। इस समय एंड्रोजन नामक हार्मोन तेजी से बढ़ता है। इस एंड्रोजन की वजह से सेबेशियस ग्लैंड्स हाइपर एक्टिव हो जाती हैं और ज़्यादा सीबम प्रोड्यूस करती हैं। ज़्यादा सीबम की वजह से hair follicles के पोर बंद हो जाते हैं और P.Acne की ग्रोथ तेजी से होने लग जाती है। इस इकट्ठे हुए सीबम में P.Acne की ग्रोथ को रोकने के लिए हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और वाइट ब्लड सेल्स को सीबम के पास बैक्टीरिया को किल करने के लिए भेज देता है। वाइट ब्लड सेल्स बैक्टीरिया को अटैक करते हैं और उन्हें खत्म कर देते हैं। इस सीबम और डेब्रीज को मिला के ही पस बनता है। इस पस की वजह से आसपास का एरिया इन्फ्लेम्ड हो जाता है और हमें रेड कलर का नजर आता है। Pimple होने के और भी कारण हो सकते हैं, जिसमें अनहेल्दी डाइट और oily skin शामिल है। अगर आपको pimple हो गया है तो उसे फोड़ना या पॉप नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से हम हमारे हाथ के बैक्टीरिया को और नीचे ढकेल देते हैं, जिसकी वजह से pimple में इन्फेक्शन बढ़ जाता है और वो और बड़ा हो जाता है। ऐसा pimple हील होने के बाद स्कार मार्क्स छोड़ जाता है। अगर आपको pimple हो गया है तो अपने डर्मेटोलॉजिस्ट से मिलें और उनकी सलाह लें। Pimple ना हो इसके लिए आपको हेल्दी खाना खाना चाहिए, अपने फेस को बार बार क्लीन करना चाहिए, अपने फेस को हाथों से नहीं छूना चाहिए। और अगर आपकी skin ऑयली है तो आपको अपनी प्रोडक्ट्स oily skin के हिसाब से ही चुनने चाहिए।